और अगर राज्यसभा के अंदर ये बिल हार गया तो ये एक तरह से 2024 का सेमी फाइनल होगा दिली सरकार के पावर को सुप्रीम कोट के द्वारा लोटाये जाने के बाद केंदरिय सरकार ने अध्यादेश जारू किया है इस अध्यादेश पर बहुत ही ज़्यादा बिवाद उत्पन हो गये हैं जानते हैं कि अध्यदेश क्या है आखिर अध्यदेश क्यों जारी किया जाते हैं अध्यदेश एक ऐसा कानून है जिसे केंद्रिय मंत्री मंडल के सिफारिश पर भारत के राष्ट पती द्वारा जारी किया जाता है संसत के अधिनियम के समान अध्यदेश का परभाव होता है यह तभी जारी किया जाता है जब संसत के दोनों सत्र लोकसवा राजसवा का सत्र नहीं चल रहा होता है अध्यादेश जारी करने की सक्ती भारत के राष्टपती को सविधान के अनुछेद 123 के तहात मिलता है राष्ट पती जब अध्यदेश जारी करता है तब यह अध्यदेश छे महीने तक अपने परभाव में रहता है संसत के दोनों सत्रों के द्वारा इस अध्यदेश को बिधायक बना कर पारित करना होता है जब यह बिधायक दोनों सदनों के द्वारा पारित हो जाता है तब यह कानून बन जाता है 6 महीने के भीतर संसत का सत्र चलना अनिवार होता है क्योंकि 6 महीने बाद यह अध्यदेश पुना निस्क्रिये हो जाता है अर्थात अध्यदेश का प्रभाव खत्म हो जाता है बर्ष अनई से पचास से दो हजार चोदर तक कुल 689 अध्यदेश जारी किये जा चुके हैं अध्यदेश तभी जारी किया जा सकता है जब संसद सत्र में नहीं होता है अध्यदेश भारत सरकार को ततकाल बिधाई करवाई करने में सक्छम बनाता है अध्यदेश की जरूरत सरकार को तब परती है जब संसद सत्र में नहीं चल रहे होते हैं किंद्रिय सरकार किसी ततकाल कारी को करने के लिए राष्टपती को सुचित करता है राष्टपती अध्यदेश जारी कर देता है अध्यदेश जारी करने के बाद 6 महीने तक सांसद उस कारी को करने के लिए सक्छम होता है छे महीने बाद या अध्यदेश परभाव हीन हो जाता है अध्यदेश जारी करने का अधिकार राष्टपती को है और राज में राजपाल को है अध्यदेश किसी भी बिधाय को पारित करने का अस्थाई तरीका है राष्टपती द्वरा सरकार के कहने पर भरते सविधान के अनुछेद 113 के अंतरकत अध्यदेश जारी किया जा सकता है संसत को इस अध्यदेश को पारित करने का अधिक्तम समय 6 महिने और 6 सपता तक मिलता है इस अवदी के बीच अध्यदेश पारित हो जाना चाहिए अन्यथा अध्यदेश परभाव हीन हो जाएगा राज्यों में राजपाल के पास अनुछेद 213 के तहट अध्यदेश पारित करने की सकतिया है 213 अनुच्छेत के तहट राजपाल के पास राष्टपती के अनुमती के बिना अध्यदेस जारी करने की सकती अपराप्त है अध्यादेश को सुप्रीम कोट के समक्ष इस अधार पर चुनोती दी जा सकती है कि अध्यादेश को लागू करने के लिए ततकाल करवाई की ओसकता थी या नहीं एक अध्यादेश को केवल तीन बार ही पुना परख्यापित किया जा सकता है अध्यदेश को संसत के दोनों सदनों के समक्च राखा जाता है संसत की बैठक से छे सप्ता की समाप्ति पर अध्यदेश समाप्त हो जाता है एक फ्रांसेसी कानून था जिसमें इसाई धर्म को तो मन्यता दी गई थी लेकिन बहुत धर्म को गैर कानोनी घुशित किया गया था इसे अध्यदेश 10 के नाम से जाना जाता है अगर सांसत अध्यदेश को असविकार करती है तो यह समाप्त हो जाता है यदि इसे असविकृत नहीं किया जाता है तो यह स्वता सांसत की पुनाव बैठक से छह सप्ता की समाप्ती पर काम करना बंद कर देता है यही कारण है कि अध्यदेश को एक अस्थाई उपाय माना ज सभी कानून अदेश उपनियम अध्यदेश और सभिधानिक संसोधन और अन्य सभी अधिस उचनाय न्याइक समिक्षा के अधीन है। संसद की पास कानून बनाकर अधालत के फैसले को पलटने की सकतिया हैं। हलांकि कानून सीधे तोर पर सुप्रीम कोट के फैसले का बिरोधा भासी नहीं हो सकता। कानून में अधालत के फैसले की सोच को एड्रेस करना जरूरी होता है। मतलब यह है कि फैसले के आधार को हटाता हुआ कानून पारित हो सकता है। जुलाई 2021 के एक फैसले में सुप्रीम कोट ने कहा था कि जिस दोस की ओर इसारा किया गया है उसे इस तरह ठीक किया जाना चाहिए था कि दोस को इंगित करने वाले निन्य का आधार हटा दिया गया ह अनई 2021 में जब 249 ए अस्तित्व में आया तब संसद ने Government of National Capital Territory of Delhi Act अनई 2021 भी पास किया। इसमें विधान सभा और दिल्ली सरकार के कामकाज का धाचा तयार किया गया। सुप्रीम कोट की सविधान बेंच ने अपने फैसले में लोक तंत्र और संगवाद की सिधानत को जालती फैसले के अधार सविधानिक परवधानों में है। इस पर बहस हो सकती है कि Government of National Capital Territory of Delhi Act अनई 2021 में बदलाव के फैसले का असर खत्म हो जाएगा या नहीं। संसद कोई ऐसा कानून नहीं बना सकती। नहीं सविधान में ऐसा संसुदन कर सकती है। जिससे सविधान क मूल ढाचे का उलंगन होता हो। 2018 में बहुमत से सविधान पीठ ने ये फैसला दिया था। दिल्ली को भले ही पूर्णराज का दरजा नहीं दिया जा सकता। वहां संगवाद का सिधान्त लागू होगा। सुप्रीम कोट ने आर्सी कपूर बनाम भारत संग अनई से सत्तर में कहा था कि राष्टपती के निनए को चनवती दी जा सकती है। इस अधार पर की ततकाल करवाई की जरूरत नहीं थी। अध्यदेश को चनवती दी जा सकती है। फिर भी CJI DY चंदरचूर को यह तैक करना होगा कि मामले पर सभिधान बेंच बनाए या नहीं। कुल मिला कर दिल्ली में पावर की खीचा तान अभी लंबी चलने वाली है। दिल्ली में अफसरों की तवादला पोस्टिंग सकती परदर्सन का मोहरा बन गई है। हपते भर पहले सुप्रीम कोट ने दिल्ली में पूलिस, कानून बेवस्ता और भूमी को छोड़ कर अन सभी का नियंतरन दिल्ली सरकार को सुप दिया था। सुक्रबार देरात केंदर ने सुप्रीम कोट के आदेश को पलटने वाला अध्यदेश जारी कर दिया। इसमें कहा गया कि डानिक्स काडर क्रूप एक आधिकारी के ताबादले और अनुसासनात्मक करवाई के लिए राष् और कांग्रेस नेता अविशेक मनुसिंधवी ने कहा कि नए अध्यदेश का गहन अध्यन करना होगा लेकिन असपस्ट रूप से यह खराब बेहद खराब और बेहायाई वाला कदम है। इस पर संदे है कि क्या संसद इसे अपनी मन जोड़ी देगी। वीडियो में दी के लिए आप सभी का धन्यवाद